भारतीय टीम वर्ल्ड कप में शानदार परफॉर्मेंस कर रही है। खेले गए अपने पाँच मुकाबलों में चार में जीत हासिल कर भारतीय टीम अकेली ऐसी टीम है जो अभी तक एक भी मैच इस वर्ल्ड कप में नहीं हारी है। भारत का अगला मुकाबला गुरुवार को वेस्टइंडीज के साथ है और उसके बाद 30 जून को मेजबान इंग्लैंड के साथ है। 30 जून को होने वाले इंडिया वर्सेस इंग्लैंड मैच पर भारतीय राजनीति गरमाई हुई है। इंग्लैंड के खिलाफ मैच के दौरान भारतीय क्रिकेट टीम की भगवा जर्सी को लेकर विवाद हो गया है। भारत के राजनीतिक दलों ने इस जर्सी पर ऐतराज जताया है और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने जर्सी के कलर के लिए भगवा रंग को चुनने पर आपत्ति जताई है। उनका कहना है कि बीसीसीआई ने यह रंग केंद्र सरकार को खुश करने के लिए चुना है। बीजेपी ने इन आरोपों को खारिज किया है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ICC ने कहा कि कलर कॉम्बिनेशन उनकी तरफ से बीसीसीआई को भेजा गया था। हालांकि अभी तक इंडियन जर्सी ऑफिशियली सामने नहीं आई है कि मैच के दौरान जर्सी कैसी होने वाली है। सोशल मीडिया पर जर्सी के अलग-अलग तस्वीरें शेयर की जा रही हैं। हालांकि ये ज़रूर साफ हो गया है कि इंग्लैंड के खिलाफ जो मैच होगा उसमें टीम इंडिया की जर्सी में ऑरेंज शेड भी लाजमी ही होगा। भारतीय टीम की जर्सी का कलर बदलने की असल वजह यह है कि ICC के नियम के अनुसार दोनों टीम एक रंग की जर्सी पहनकर मैच में नहीं खेल सकती है। ऐसे में एक टीम की जर्सी का रंग बदलना ज़रूरी है और ये रूल फुटबॉल के अवे और होम मुकाबलों में पहने जाने वाली जर्सी से प्रेरित होकर बनाया गया है। अब अगर दोनों टीम एक जैसी जर्सी नहीं पहन सकती तो भला भारतीय टीम ही क्यों अपनी जर्सी का कलर बदले। तो आपको बता दें कि ऐसे मामले में मेजबान टीम को ही अपनी पूर्व निर्धारित रंग की जर्सी पहनने की अनुमति होती है। दक्षिण अफ्रीका ने बांग्लादेश की हरी जर्सी को देखते हुए पीली जर्सी पहनी थी, जबकि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और वेस्टइंडीज को जर्सी बदलने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि उनकी जर्सियों की किसी भी टीम से कोई मैच ही नहीं है। अब जब बात भगवा रंग की हो तो राजनीति ना हो, भला ऐसे कैसे हो सकता है। भगवा रंग की जर्सी को लेकर विपक्ष ने इस पर निशाना साधा है। सपा नेता अबू आजमी ने कहा कि मोदी पूरे देश पर भगवा रंग चढ़ाना चाहते हैं। मोदी जी को बताना चाहता हूं कि झंडे को कलर देने वाला मुसलमान ही था। तिरंगे में और भी रंग है, सिर्फ भगवा ही क्यों? तिरंगे के रंग में उनकी जर्सी होती तो ज्यादा बेहतर होता। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के नेता भी इस पर आपत्ति जताते हुए नजर आए हैं। कांग्रेस के नेता और पूर्व मंत्री नसीम खान ने कहा कि मोदी सरकार जब से आई है तब से भगवा राजनीति शुरू हो गई है। तिरंगे का सम्मान हो, राष्ट्रीय एकता को प्रमोट किया गया है। ये सरकार हर चीज में भगवाकरण की बढ़ावा दे रही है। जब बात राजनीति की हो तो सत्ताधारी बीजेपी इस पर भला कैसे चुप बैठने वाली थी। इसके जवाब में बीजेपी नेता राम कदम ने कहा कि भगवा रंग को लेकर विपक्ष क्यों आपत्ति जता रहा है।
कभी भगवा आतंक का मुद्दा होता है तो कभी भगवा रंग का। खेल इससे दूर रखना चाहिए। समाजवादी और कांग्रेस के पास कोई मुद्दा तो है नहीं, इसलिए वो ये रंगों की राजनीति कर रही हैं। शिवसेना ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। शिवसेना नेता गुलाबराव पाटिल ने सपा और कांग्रेस के आरोपों पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि इंडियन जर्सी अगर भगवा होती तो इस पर राजनीति क्यों है? विपक्ष के पास कोई काम नहीं है, इसलिए ये भगवा रंग की राजनीति कर रहे हैं। झंडे में भगवा रंग है, क्या झंडे को लेकर भी आपत्ति है? हमने किसी को हरा रंग पहनने से तो नहीं रोका, तो भगवा रंग को लेकर ही आपत्ति क्यों है? इस मामले में ICC ने भी अपनी सफाई दी है। ICC ने सफाई दी कि नई जर्सी के लिए कलर कॉम्बिनेशन उनकी ओर से बीसीसीआई को भेजा गया था। भारतीय बोर्ड ने वही कॉम्बिनेशन चुना जो उन्हें ठीक लगा। ICC की ओर से बुधवार को जारी बयान में कहा गया, जर्सी बदलने का विचार इसलिए आया क्योंकि इंग्लैंड भी नीली जर्सी ही पहनता है। नया डिजाइन भारत की पुरानी टी ट्वेंटी जर्सी से लिया गया है जिसमें भगवा रंग है। खैर, हम सभी का यही मानना है कि टीम इंडिया को लेकर देश में राजनीति ना की जाए। भारतीय टीम वर्ल्ड कप में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है और सभी की यही दुआ है कि टीम इंडिया इंग्लैंड से वर्ल्ड कप जीतकर वापस लौटे। मेरा नाम है जिब्रान और आप देख रहे हैं news grill. स्पोर्ट्स से जुड़ी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।